बुढ़ा पे तक खुद को स्वास्त रखना है तो इन बातों को गाठ बाद लीजिए नमबर पहला, कब से पीडित लोगों को साम के समय पपीपता का सेवन जरूर करना चाहिए नमबर दूसरा, दातों को स्वास्त रखने के लिए रात को सोने से पहले दातों को साफ करना चाहिए उसके बाद एक गिलासा पानी पीकर ही सोना चाहिए नमबर तीसरा, खाना खाने के समय अधिक पानी नहीं पीना चाहिए बीज में एक की बार ही पानी पीना चाहिए यादी हो सके तो खाना खाने के आधे घंटे बाद पानी पीए नमबर चौथा खाने में पोश्टिक भोजन, दूद, दही, सलाद, फल, अनाज, हरी सबजी आधी का प्रियोग करना चाहिए हमेशा सबजीयों को धोकर प्रियोग में लाना चाहिए नमबर पांचवा बहुत देर तक एक ही अवस्था में नहीं बैठे रहना चाहिए नमबर छाटवा बड़े बुजर्गों के साथ समय व्यतीत करना चाहिए उनकी छोटी सी छोटी बाते बहुत ही ग्यान पोड होती है नमबर शाथवा भूग से अधिक खाना बिना भूग के खाना वा आसमय खाना स्वास्त के लिए हनिकारक होता है नमबर आठवा याद घर में छोटे बच्चे और बूड़े लोग हैं तो स्वाच्ता का अधिक ख्याल लगना चाहिए क्योंकि बूड़े और बच्चों को बिमारी जल्द हो जाती है आसा करता हूँ आपको इस बीडियो से अच्छी जानकारी मिली होगी ऐसे ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जै भारत बंदे मातरम